हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपके साथ नमृता शर्मा एक बुरी खबर है बुरी खबर है दे फैमिली मैन 2 के लवर्स के लिए दरसल बहुत दिन से आप इंतिजार कर रही है कि मनोज बाजपे स्टारर दे फैमिली मैन 2 कब एमेजॉन प्राइम पर आएगी कब हम उससे देख खबरे थी कि ये 12 फर्वरी को स्ट्रीम होने जा रही है लेकिन Amazon Prime ने फिल हाल इसको पोस्पोन कर दिया है 12 फर्वरी को अगर आप फैमिली मैन 2 देखने का इंतिजार कर रहे थे तो अब आपका इंतिजार नजाने कब तक के लिए बढ़ गया है क्योंकि हाल फिलाल Amazon Prime ने फैसला लिया है कि कोई भी वेब सीरीज वो अपने प्लाटपॉर्म पर रिलीस नहीं करेगा और इसके पीछे वज़ा है मिर्जापॉर्ण और इसके पीछे वज़ा है तांडव दोनों ही वेब सीरीज को लेकर जबरदस्ट विवाद हो रहा है तांडव तो हमें आपको बताने की ज़रुरत नहीं है किस कदर उसमें जो सीन था उसको लेकर विवाद हुआ वो सीन हटा लिया गया मेकर्स ने माफी मांग ली यूपी में मुंबई में पूरे महराष्ट में कई जगाओं पर मेकर्स के खिलाफ एफ आई यार दर्च की गई सैफ अले खान के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई जिशान अयूप को ट्रोल किया गया लेकिन इन सब के बीच ये जो विवाद है ये थमने का नाम नहीं ले रहा है जबकि मेकर्स हाद जोड़कर माफी मांग चुके हैं उस सीन को वेब सीरीज से हटा चुके हैं मिर्जापूर को लेकर भी आरोप लगा कि मिर्जापूर की छवी खराब करने के लिए मिर्जापूर वेब सीरीज में कुछ ऐसे सीन्स दिखाए गए हैं तो उसको लेकर बावाल हुआ और Amazon Prime के खिलाब फिर एक और विवाद जुड़ गया इन सब के बीच Family Man 2 की जब इसा क्या है ना उसमें कोई धार्मिक चीजी है ना कोई उसमें ऐसा अंगल है गालिया जरू है लेकिन वो तो पहले पार्ट में भी थी तो Amazon Prime का ये कहना है कि अभी मामला सेंसिटिव है अभी हम कोई रिस्क नहीं ले सकते गालियों पर ही बवाल ना मज जाए और हो भी सकत है फैमिली मेंट 2 से एक्सपेक्टेशन कितनी है ये सब जानते हैं तो अगर ऐसे में फैमिली मेंट 2 के साथ कोई कॉंट्रोवर्सी होती है और स्टार्स बेमतलब में घिरते हैं तो ये कुछ बेकार बात ही होगी और यही वजा है कि Amazon Prime ने फैसला लिया है और खासकर जो वेब सीरीज के मेकर से राज अंडी के उन्होंने भी ये फैसला लिया है कि चीक है कुछ दिन के लिए इसको पोस्ट पून कर देते हैं इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं